नमस्कार दोस्तों आज हम इस विडियो में Realme C25Y vs Infinix Hot 10S का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरी स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो Realme C25Y में 6.48 इंच जबकी Hot 10S में 6.75 इंच की लेंथ मिलती है विडि की बात करें तो Realme C25Y में 2.99 इंच जबकी Hot 10S में 3.05 इंच की विडि की बात करें थिकनेस की तो Realme C25Y में 0.36 इंच जबकी Hot 10S में 0.36 इंच की थिकनेस मिलती है जोकी सेम जैसी ही है अब बात करते हैं वेट की तो Realme C25Y में 200 ग्राम्स जबकी Hot 10S में 211 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जोकी Realme C25Y से ज्यादा है तो चलिए अब हम दिस्प्ले को कंपेर करते हैं दिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही Realme C25Y में 20 रेशियो नौ जबकी Hot 10S में 20.5 रेशियो नौ मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Realme C25Y में 6.5 इंचेस जबकी Hot 10S में 6.82 इंचेस मिल पी है दिस्प्ले रेजलूशन Realme C25Y में 720 x 1600 और Hot 10S में 720 x 1640 मिलता है स्क्रीन टू बॉड़ी रेशियो Realme C25Y में 81.59 प्रतिशत जबकी Hot 10S में 83.2 तीन प्रतिशत मिलता है बात करें पीपी आइडेंसिटी की दो Realme C25Y में 270 प्रति इंच जबकी Hot 10S में 263 प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेश्टाएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैंन कैमरा की तो Realme C25Y में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Wide Angle Primary Camera, Macro Camera, Depth Camera देखने को मिलता है और Hot 10S की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Wide Angle Primary Camera, Depth Camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो Realme C25Y में 8 different type के features मिल जाते हैं और Hot 10S की बात करें तो उसमें 7 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Realme C25Y में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 7 different features मिलते हैं और Hot 10S में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें पांच डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाये तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो Realme C25Y में Mali-G52 जबकी Hot 10S में Mali-G52-MC2 मिलता है चिपसेट की बात करें तो Realme C25Y में Unisoft T610 और Hot 10S में MediaTek Helio G85 मिलता है बात करें RAM की तो Realme C25Y में 4GB की RAM मिलती है जबकी Hot 10S में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 4GB, 6GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते है वो Realme C25Y में 128GB की storage मिलती है जबकी Hot 10S में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 64GB, 64GB storage मिल जाती है expandable memory दोनों phone में up to 256GB है operating system दोनों phone में Android V11 देखने को मिलती है battery Realme C25Y में 5000mAh जबकी Hot 10S में 6000mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो Realme C25Y में 2 colors जबकी Hot 10S में 4 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो Realme C25Y में एक ही variant देखने को मिलता है जो की 4GB RAM 128GB storage के साथ 11,999 में मिल जाता है वही अगर बात करें Hot 10S की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते हैं जो की 4GB RAM 64GB storage के साथ 9,999 रूपीज 6GB RAM 64GB storage के साथ 10,499 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांजर गॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो Realme C25Y में 4 फाइदे और 0 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Infinix Hot 10S की तो उसमें 6 फाइदे और एक नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है में कामरा में Realme C25Y आगे है फ्रंट सेल्फी कामरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में Hot 10S आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें शाओमी Redmi 9 पावर है जो की 10,499 रुपे में मिलता है दूसरा Realme Nazo 30 है जो की 12,499 रुपे में मिलता है तीसरा Realme C25 है जो की 9,999 रुपे में मिलता है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Realme 8 आई है जो की 13,999 रुपीज में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना